hello doston, Kavita Devi kitchen official में आपका फिर से स्वागत है। आज मैं chicken dum biryani की रेसिपी लेके आई हूँ, वो भी आपको आसान तरीके से बताऊंगी, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। एक और मेरा चैनल है मेहंदी का, यदि आपको लेटेस्ट डिज़ाइन देखना है तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, जाके सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। तो चलिए हम chicken dum biryani बनाना स्टार्ट करते हैं।
chicken biryani बनाने के लिए ये मैंने एक किलो चिकन लिया है। इसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। चिकन को मैरिनेट करने के लिए सबसे पहले हम मसाला पीसेंगे मिक्सी जार में। सबसे पहले हम मिक्सी जार में लहसुन को डालेंगे। यहाँ पे मैंने चार लहसुन को छील लिया है, इसे मैं डाल दूँगी। और थोड़ा सा अब हम आदि का टुकड़ा डाल देंगे, एक चम्मच जीरा, आधा चम्मच काली मिर्च। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे और इसे पीस लेंगे। ये मैंने मसाले को पीस लिया है। अब हम चिकन को मैरिनेट करेंगे, तो सभी पेस्ट को मैं इसमें डाल देती हूँ। ये मैंने Kashmiri lal mirch लिया है दो चम्मच, एक चम्मच haldi powder, एक बड़ा चम्मच dhaniya powder. ये मैंने biryani masala लिया है एवरेस्ट का, इसमें मैं सभी को डाल दूँगी। और एक कटोरी मैंने दही लिया है, इसे भी मैं डाल देती हूँ इसमें। और नींबू का रस लिया है, तो मैं इसमें दो चम्मच डालूँगी। प्याज को मैंने पहले से ही डीप फ्राई करके रखा था, इसे अब मैं इसमें डाल लेती हूँ। और नमक डालेंगे, तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच नमक लिया है, आप स्वाद अनुसार डाल लीजिएगा। इसे अब हम अच्छे से हाथों से मिक्स करेंगे। मैंने इसमें डेढ़ सौ ग्राम दही डाला है। तो ये देखिए मैंने मिक्स कर लिया है। चिकन को मैंने अच्छे से मैरिनेट कर लिया है। इसे अब हम दो से तीन घंटे के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे ढक के। यहाँ पे मैंने बिरयानी चावल लिया है आधा किलो। इसमें अब हम पानी डालेंगे, इसे अच्छे से भिगोएंगे कम से कम एक घंटे के लिए। चावल को पकाने के लिए हम सबसे पहले गैस को ऑन कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने डेगची चढ़ा लिया है, इसमें मैंने दो लीटर पानी डाला है। इसे अब हम ढक देंगे और अच्छे से गर्म होने देंगे। चलिए पानी अब अच्छे से गर्म हो गया है। देखिए इसमें उबाल आने लगी है। अब हम इसमें नमक डालेंगे। तो एक चम्मच मैंने नमक डाला है और एक चम्मच मैंने देसी घी डाला है इसमें। और थोड़ा सा अब हम इसमें नींबू का रस डाल देंगे। इसे भिगोए हुए एक घंटा हो गया है। देखिए ये काफ़ी लंबे दिख रहे हैं। इसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे। इसे हम थोड़ा सा चला लेंगे और ढक के हम पकने देंगे। चलिए चेक कर लेते हैं कि चावल पके हैं कि नहीं।
तो देखिए अभी ये कच्चे हैं, इसे अभी हम पकने देंगे। तो फिर से मैंने इसे ढक दिया है। इसे हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, हम नब्बे परसेंट ही पकाएंगे। चलिए हम फिर से चेक कर लेते हैं। देखिए चावल अभी पूरी तरह से नहीं पके हैं, अभी ये नब्बे परसेंट ही पके हैं। जब हम दम करेंगे तो इसे दस परसेंट पका लेंगे। गैस को मैंने बंद कर लिया है, अब मैं इसे छान के निकाल लूँगी। तो इसी तरह से हम सभी चावलों को निकाल लेंगे। देखिए मैंने ये निकाल लिया है और देखिए ये बहुत ही फ्रेश दिख रहे हैं चावल, देख सकते हैं आप। चिकन को मैरिनेट किए हुए दो से तीन घंटे हो गए हैं। chicken dum biryani बनाने के लिए सबसे पहले हम चिकन को भूनेंगे। तो सबसे पहले हम गैस को ऑन कर लेंगे, डेगची को चढ़ा लेंगे हम। इसी तेल में मैंने प्याज को डीप फ्राई किया था, इसी तेल में अब हम चिकन को भूनेंगे। तो यहाँ पे मैंने खड़े गरम मसाला लिया है, एक चम्मच jeera, थोड़ी सी काली मिर्च और दो से तीन मैंने छोटी इलायची और एक बड़ी इलायची, थोड़ी सी दालचीनी और दो से तीन तेज़ पत्ता इसमें अब हम डाल देंगे सभी को। इन सभी को अब हम थोड़ा सा चटकने देते हैं। यहाँ पे मैंने प्याज कट कर लिया है दो medium size के। इसे अब हम गोल्डन फ्राई करेंगे। इसे हम चलाते हुए लाल करेंगे। तो देखिए यहाँ पे ये गोल्डन लाल हो गए हैं। तो अब हम इसमें चिकन डाल लेते हैं। इसे अब हम इसमें अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे हम चलाते हुए अच्छे से भूनेंगे जब तक कि इसमें तेल ना छोड़ दे। तो यहाँ पे मैंने एक टमाटर को कट कर लिया है, इसे भी मैं इसमें डाल देती हूँ। इसे भी मैं अच्छे से इसमें मिक्स कर लूँगी। देखिए चारों तरफ से इसमें से तेल जो है छोड़ने लगा है, इसमें अच्छे से खुशबू भी आने लगी है। तो ये बहुत ही अच्छे से भुन गए हैं, चलिए देख सकते हैं आप। तो मैं गैस को ऑफ़ कर लेती हूँ। चलिए अब हम लेयर लगा लेते हैं। तो आधा डेगची में से चिकन निकाल लेंगे। तो ये मैंने आधा चिकन निकाल लिया है। एक चम्मच अब हम इसमें पानी डालेंगे, जिससे कि नीचे से हमारा चिकन जो है जलेगा नहीं। अब हम इसमें चावल डालेंगे। मैंने चावल की एक लेयर लगा ली है। अब मैं इसमें थोड़ा सा फ्रूट कलर डाल दूँगी। थोड़ा सा इसमें प्याज डाल देंगे, फ्राई प्याज मैंने डाला है। थोड़ा सा धनिया पत्ता और देसी घी डालेंगे। तो एक चम्मच मैंने देसी घी डाला है। और जो हमने चिकन निकाल के रखा था अब मैं इसमें लगा दूँगी दूसरी लेयर। फिर से हम चावल को डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने सभी चावल डाल लिया है। फिर से अब हम फ्रूट कलर डालेंगे।
फ्राई प्याज इसमें डाल लेंगे। फिर से थोड़ा सा हरा धनिया पत्ता डालेंगे और एक चम्मच देसी घी डाल लेंगे। इसे अब हम ढक देंगे। इसे दम करने के लिए हम फिर से गैस को ऑन कर लेंगे। तो तवा को मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है। ये गर्म हो गई है। अब हम डेगची को रख लेंगे। लो फ्लेम पे हम इसे 10 से 15 मिनट के लिए पकने देते हैं। इसे मैंने अच्छे से ढक लिया है। इसमें से भाप जो है नहीं निकल रही है। आप चाहें तो इसे गीले कपड़े से ढक भी सकते हैं और बीच में एक बार आप चेक भी कर सकते हैं। 10 से 15 मिनट हो गए हैं। चलिए अब हम चेक कर लेते हैं कि बिरयानी हमारी अच्छे से पकी है कि नहीं। तो देखिए चावल जो है बहुत ही अच्छे से पक गए हैं, देख सकते हैं आप। गैस को अब हम बंद कर लेते हैं। मैं इसे उतार लेती हूँ। अब हम इसे सर्व करेंगे। तो इसे मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। देखिए बिरयानी हमारी जो है बहुत ही सुंदर दिख रही है, देख सकते हैं आप। कितनी अच्छी tasty बिरयानी बनी है। अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करें और कमेंट करके बताएं कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।